कि दोस्तों मैंने एक नई रेसिपी बनाई है तुम लोग टेस्ट करके बताओं कैसी है सॉरी बोस आज मेरा व्रत है कोई शक और आज मैंने कसम खाई है कि मैं कुछ नहीं खाऊंगा बनी जब कुछ नहीं खाना था तो कसम क्यों खाई हनी अब तू खा और बता रेसिपी कैसी है मैं खाऊंगा मुझे बहुत भूक लगी है इसको दे दो जो दिमाग खा सकता है वो कुछ भी खा सकता है कोई शक कैसा है यह तो अब मेडिकल रिपोर्ट ही बताएगी कि हनी कैसा है कोई शक यह तो बहुत ही मज़ेदार है मैं तो भूली गया था कि मैं पोपट हूँ और पोपट व्रत्र नहीं रखते लेकिन तुमने तो कसम खाई थी हाँ कसम खाई थी लेकिन कसम से पेट नहीं भरा क्या बाद क्या बाद क्या बाद पहली बार कमाल का खाना बनाया है लेकिन ये बनाया क्या है मुझे इसका नाम नहीं पता ये मैंने पहली बार एक्सपेरिमेंट किया है अगर ये खाना मार्केट में आ जाए तो अपना तो जोरदार हिट हो जाएगा आज सही बोला सबी लोग जोरदार का इंटर्वियू लेंगे फिर सबी लोग जोरदार के साथ सेलफी भी लेंगे मेरे पास एक आइडिया है क्यों ना हम फूड स्टल खोले जहां हम जोरदार के हाथ का बनाय हुआ खाना बेचेंगे बहुत ही अच्छा इडिया है सुबा से दो पहर खत्म होने को आई है लेकिन एक भी पैकेट खतम नहीं हो पाया है कोई शक अगर ऐसे ही चलता रहा तो हमारा प्लान बेकार हो जाएगा खोटे बाई मैं तो कहता हूं खा लेकते हैं अपना पेट भी भर जाएगा और खाना भी बेकार होने सुबज जाए चोटे बाई सीधे बोलना विक नहीं रहा है तो फ्री में देना है नहीं बड़े बाई ऐसा करेंगे तो लोग फ्री के लिए हमारा फूट खाएंगे और एक बार खाएंगे तो उनको हमारे फूट के बारे में पता चलेगा ये सही कहा बनीने कोई शक तो फिर पोपट ये ही है छूट नहीं मिला तो मज जाना रूट खाना कैसा है भाई लोग आप देख सकते हैं कि टेस्टी पैट फूट के लिए लाइन लगी पड़ी है कहते हैं कि ऐसा फूट आज तक किसी ने नहीं खाया है आपका बनाया हुआ खाना तो हर नियूस चैनल पे छाया हुआ लांग शोट में एक्स्क्यूज मी तुम्हारी और तुम्हारी फूट की तारीफ तो मैं सुन चुकी हूँ और अपने बहुत को भी सुना चुकी हूँ लेकिन आप है कौन आपने फेमिस रेस्टोरेंट के बारे में सुना है यहां तो बहुत रेस्टोरेंट फेमस है आप क नहीं, मैं तो हनी हूँ, उल्लू तो खाना लेके चला भी गया, चुपकर बड़े भाई, ये रेस्टोरेंट की बात कर रही है, जिसका नाम फेमस है, वो तो शेहर का सबसे बड़ा रेस्टोरेंट है, हाँ, वही, मेरे बॉस आपका खाना टीस्ट करना चाहते है, आप अपन आपको कैसा लग रहा है, बहुत ही शानदार, दमदार और मजेदार, उनके लिए खास क्या बनाने वाले है, ये जो बनाता है, उसके बनने के बाद ही पता चलता है, कि इसमें क्या बनाया है, है ना जोर्दार, इसका मतलब है, हम कल क्या बनाने वाले है, ये हम अभी नहीं स्टेयर ये सिक्रेट नहीं है बस इनको नहीं बताया है मैं अपनी रेसिपी के बारे में किसी को कुछ नहीं बताता सिसी लिए द हूंत आर आपको फेमस होने के लिए खोणक्राचुलेशंज तो ये थे मिस्टर जोरदार जिनकी रेसिपी सभी लोगों को पसंद आ रही है मैं क्यामरमेन पिंकी के साथ स्वीटी चलो अभी नेक्स नीउस के लिए चलते हैं जोरदार यह तो कमाल हो गया इतने बड़े रेस्टुरेंट का मालिक तेरे हाथ का खाना टेस्ट करने आ रहा है मतलब जोरदार फेमस होने वाला है सिल्फी वाला टाइम आने वाला है कोई शक है भाई खाना ये फ्री वाला ही खिलाना है या नया बनाना है रामोश सुना नहीं फेमस रेस्टोरेंट का मालिक आ रहा है इसलिए तुम लोग सबने देखना बंद करो और सब काम पे लग जाओ रुप जाओ क्यों क्या हुआ जोरदार मेरा खाना खाने के लिए फेमस रेस्टोरेंट का मालिक आ रहा है कोई तुम जेसा टिंजू-पुंजू नहीं समझे हाँ पता है तो और मैं किसी भी एरे गेरे नत्थु खेरे को अपने किचन में बिना नहाय धोए अंदर नहीं जाने दूँगा हाँ अटेंशन सभी हेलपर दाए मुड बाएं से सबजी उठा और सामने से मसाले उठा कर काम शुरू कर सुनो मा के लाल मेरा टाइम आया है तो तुम्हारा भी टाइम आ गया सच्ची यह कैप पहनने का टाइम आ गया खामोश खड़े मत रहो काम करो जल्दी जल्दी यह फास्तर फास्तर समझे यह क्या कर रहे हो टमाटर भी काटना नहीं आता बड़े लोगों के लिए हमेशा नाप तोल के बनाया जाता है यह तुने क्या किया खामोश देखा नहीं तुम्हारे टमाटर मैंने डस्बिन में डाल दिये अगर ऐसे ही काम करोगे तो तुम्हें भी डस्बिन में डाल दूंगा जाओ दुबारा टमाटर काटो जोरदार मैं टमाटर नहीं काटूंगा हाँ भाई मैं भी नहीं काटूं और अपुन भी ये नहीं करेगा ऐसा काम करके अपुन पानी पानी हो जाता है जाओ दफा हो जाओ वैसे भी ये काम तुम्हारे जिसे लोगों का नहीं है इसे तो मेरे जिसा कोई बड़ा शेफ ही कर सकता है क्या बाद क्या बाद क्या बाद ये तो फेमस होने से पहले ही बड़ा बन गया है कोई शक हमें हमारा जोरदार वापस लाना होगा लेकिन जोरदार तो यहीं है फिर वापस कहां से लाएंगे ओहो, हनी, गदे, बनी का मतलब है जोरदार जैसा था, वैसे ही बन जाए तो ठीक होगा लेकिन कैसे छोटे भाई अरे ओ, बीना तली के लोटों, तुम मेरे किचन में क्या कर रहे हो तुम्हें तो बाहर होना चाहिए, अगर तुम्हें फेमस शेफ ने देख लिया तो मेरी इज़त का कबाड़ा हो जाएगा, समझे, जोरदार, हम तो बस हाराम कर रहे थे क्या ये जोरदार का ही घर है, नहीं इट पत्थर और सिमेंट का है, जाख ये फेमस रेश्टोरेंट के मालिक से मजाख ये जोरदार का ही इज़त यह बात दिल्ली तक जायेगी हाँ अरे आप हम आपका इंतजार कर रहे थे मैं बस चेक कर रहा था कि फ्रीजर सही है या नहीं आईए आईए बैठिए सर बैठना ही है हम इहां कौंछा लेटने आए है। यह काफी मज़ेदार था अब कुछ खाने के लिए भी लाओ जिससे मूँ का टेस्ट चेंज हो जाए पनी अब मैं क्या करूँ खाने के लिए तो कुछ भी नहीं है क्यों तू अकेला ही सब कर सकता है ना तो कर ले नहीं कर सकता तू हेल्प कर दे भाई अगर शेफ को खाने के लिए नहीं दिया तो मेरी इंसल्ट हो जाएगी तेरी इंसल्ट मतलब हमारी इंसल्ट है जोरदार हम सब तरी हेल्प करेंगे क्यों दोस्तों मैं टमटर काटता हूं क्या बात क्या बात मैं तड़का फ्राई करता हूं कोई शक मैं मिक्सी में मसाला पीषता हूं यह खाना कब तक आएगा जोरदार अब तक तो तुमारा निम्बू पानी दो दो बार खतम हो चुका है वो निम्बू पानी नहीं हाथ दोने वाल बॉल था फिंगर बॉल यह लीजे सर जोरदार के हाथ का बना सबसे टेस्टी खाना काफी जोरदार दिखता है यह खाना जरा हमेच्च खाना कि बहुत ही लाजवाब क्या तुम मेरे फेमस रेस्टोरेंट में जॉब करोगे यह खाना में अपने दोस्तों के बिना नहीं बना सकता था सर इसलिए में आपके रेस्टोरेंट में काम नहीं कर सकता क्या बात क्या बात क्या बात यह हुई ना बात बहुत याराना लगता है ठीक है फिर मैं चलता हूँ फिर तो मेरा भी यहां कोई काम नहीं छुट्टे भाई हमारा वाला जोरदार हमें मिल गया